हेलो व्यूअर्स, मैं हूं सुप्रियो, FRAGRANCE WORLD में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ एक फार्मूला शेयर करने वाला हूं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है। अगरबत्ती कंपाउंड हो या फिर बॉडी अतर हो, ये सारी चीज़ों में ये फॉर्मुलेशन आपको काफ़ी मात्रा में हेल्प करेगा। तो ये जो फार्मूला मैं शेयर करने वाला हूँ, इसका नाम है पचौली बेस। देखिए, पचौली बेस इसका फॉर्मुलेशन का नाम है। तो आप जब अगरबत्ती कंपाउंड बनाते हैं, उसमें बेस में अगर वुडी नोट लाना हो तो ये पचौली बेस का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। नॉर्मल पचौली की जगह ये बेस का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप अगरबत्ती काठी बना रहे हैं, अगरबत्ती बनाएंगे, उसका नोट जो रहेगा पचौली टाइप का अगरबत्ती बना रहे हैं, तो उसके लिए भी ये पचौली बेस आप बना के उसमें डीपी से डाइल्यूट करके आप वो कर सकते हैं, काठी बना सकते हैं। ये पचौली बेस आप बना लीजिएगा इसी फॉर्मुलेशन के साथ, हम आपको फॉर्मूला बता देते हैं एक एक करके। तो उसके साथ आप चार किलो पाँच किलो डीपी मिला दीजिए, एक के जी, ये एक के जी का फॉर्मुलेशन है। इसके साथ फोर इज टू वन में आप इसको तोड़ लीजिए और डी माने काठी बनाइए, पचौली अगरबत्ती काठी बनेगा, बहुत बेहतरीन काठी बनेगा, पचौली काठी बनेगा। तो देखिए पचौली बेस, देखिए इसका रॉ मटेरियल जो है एक एक करके हम बताते हैं, और उसका इधर क्वांटिटी है। देखिए इधर रॉ मटेरियल, इधर क्वांटिटी है। तो फर्स्ट जो रॉ मटेरियल हम लोग यूज करेंगे एरोमा केमिकल, उसका नाम है आइसोबोनियल एसीटेट, या आइसोबोनियल एसीटेट यूज करना पड़ेगा, लिक्विड फॉर्म में होता है, तो उसको यूज करना पड़ेगा, टेन ग्राम्स यूज करना पड़ेगा। दो नंबर है पैचॉन, पैचॉन बोल के एरोमा केमिकल आता है, उसको टेन ग्राम यूज करना पड़ेगा। थर्ड जो एरोमा केमिकल हम लोग यूज करेंगे वुडरीस बोल के, ये रेयर केमिकल कैटेगरी में आता है, उसको यूज करेंगे फोर्टीन ग्राम। अच्छा, फोर्थ नंबर में जो एरोमा केमिकल हम लोग यूज करेंगे उसका नाम है वैटी ईथर, वैटी ईथर ट्वेंटी ग्राम हम लोग इसमें यूज करेंगे। फिफ्थ नंबर में जो यूज करेंगे एरोमा केमिकल, उसका नाम है वार्टोफिक्स, वार्टोफिक्स फोर्टी ग्राम यूज करेंगे। तो वार्टोफिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट एक एरोमा केमिकल, रेयर केमिकल है। कोई भी वुडी परफ्यूम, कोई भी वुडी परफ्यूम हो, उसमें वार्टोफिक्स का यूज किया जाता है। कोई भी वुडी परफ्यूम, वुड्स हो या फिर वुडी परफ्यूम हो, कोई भी किसी भी वुडी परफ्यूम में आप वार्टोफिक्स का यूज कर सकते हैं और बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। इसमें देखिए वार्टोफिक्स फोर्टी ग्राम यूज किया हुआ है। सिक्स जो एरोमा केमिकल हम लोग यूज करेंगे उसमें आइसोलॉन्गिफिनॉन कीटोन है, इसका है फिफ्टी सिक्स ग्राम, ये यूज करेंगे फिफ्टी सिक्स ग्राम।
सात नंबर में जो एरोमा केमिकल यूज करेंगे सिट्रल एसीटेट, ये भी 100 ग्राम यूज करेंगे। तो सिट्रल एसीटेट भी कोई भी वुडी परफ्यूम में सिट्रल एसीटेट का इस्तेमाल किया जाता है। या फिर वेटिवर टाइप का नोट है सिट्रल एसीटेट का, उस टाइप टाइप का भी अगर ग्रेसी टाइप का, इस टाइप का भी वुडी ग्रेसी टाइप का नोट भी चाहिए तो उसमें भी सिट्रल एसीटेट का यूजेस किया जाता है। इसमें हम लोग सिट्रल एसीटेट 100 ग्राम यूज कर रहे हैं। एट नंबर में जो एरोमा केमिकल यूज करेंगे उडॉल, उडॉल हम लोग यूज करेंगे 100 ग्राम। तो उडॉल भी वुडी परफ्यूम में यूज किया जाता है। कोई भी जितना भी वुडी परफ्यूम देखेंगे उसको बेहतरीन रिजल्ट देने के लिए परफ्यूम को उडॉल दिया जाता है। उडॉल वुडी टाइप का उसमें उसका नोट है, केमिकल का पाउडर फॉर्म में होता है उडॉल। उडॉल जो होता है पाउडर फॉर्म में आता है, ये 100 ग्राम यूज करेंगे। नौ नंबर में जो एसेंशियल ऑयल यूज करेंगे उसका नाम है patchouli essential oil, वो यूज करेंगे हम लोग 100 ग्राम पचौली। पचौ ये केमिकल नहीं है, ये एसेंशियल ऑयल है, स्टीम डिस्टिल से बना हुआ जो patchouli essential oil होता है उसी को हम लोग यूज करेंगे। इंडोनेशिया से काफी काफी सारे कंपनी का, अच्छा अच्छा कंपनी का patchouli essential oil आता है, वो हम लोग लेंगे और इसमें यूज करेंगे 100 ग्राम। दोस्तों नंबर टेन में जो यूज करेंगे हम लोग एरोमा केमिकल, ये एरोमा केमिकल नहीं है, ये एसेंशियल ऑयल ही कह सकते हैं, पच, नियो patchouli oil, इसको हम 400 ग्राम यूज करेंगे। तो नियो पचौली काफी रेयर मिलता है, आप लोगों को नहीं भी मिल सकता है। उस जगह में आप लोग patchouli oil एस टी डी माने स्टैंडर्ड यूज कीजिए। तो ये patchouli oil स्टैंडर्ड यूज कर सकते हैं, वो 400 ग्राम आप यूज कर सकते हैं। तो उसमें भी सेम आपको एक ही एक ही है, अलग कुछ नहीं है। और इसका जो स्टैंडर्ड patchouli oil स्टैंडर्ड है उसका प्राइस भी कम है, लगभग बारह सौ साढ़े बारह सौ रुपया केजी में आ जाता है, अच्छा अच्छा कंपनी का मिल जाता है, तो वो आप यूज कर सकते हैं। अगर नियो patchouli oil मिल जाए तो उसको यूज कीजिए, वो 400 ग्राम यूज करना पड़ेगा। इलेवन नंबर में जो एरोमा केमिकल आपको यूज करना है, ये वाइटल केमिकल है, तो इसको जो यूज करना पड़ेगा वो सैंडल एसीटेट। ये सैंडल एसीटेट का जो नोट है सैंडल की तरह नोट है, चंदन की नोट है। तो जैसे कि सैंडल कंपाउंड में भी काफी मात्रा में सैंडल एसीटेट यूज किया जाता है, वो अगरबत्ती कंपाउंड हो या फिर बॉडी परफ्यूम कंपाउंड हो, कोई भी कंपाउंड में सैंडल का ये सैंडल एसीटेट काफी मात्रा में यूजेस होता है। ये भी रेयर केमिकल कैटेगरी में गिरता है, तो इसको डेढ़ सौ ग्राम यूज करना पड़ेगा। तो देखिए ये आपका दिया हुआ है कितना कितना क्वांटिटी दिया हुआ है और इधर में रॉ मटेरियल का नाम, तो ये यूज करके ये वन के जी का फॉर्मुलेशन दिया हुआ है सब। तो ये यूज कीजिए और patchouli base आप मेकिंग कीजिए, काफी अच्छा होगा। ये को, कोई भी अगरबत्ती कंपाउंड में, वुडी नोट का अगरबत्ती कंपाउंड में patchouli base को आप यूज कर सकते हैं patchouli की जगह में, क्योंकि patchouli का प्राइस काफी हाई होता है, छह हजार सात हजार रुपया किलो। तो उस जगह में ये आधे से भी कम रेट में patchouli base आपको मेकिंग कर पाएंगे और उसको आप यूज कर पाएंगे। अगरबत्ती, अगर अगरबत्ती patchouli टाइप का अगर अगरबत्ती भी बनाना चाहते हैं तो ये patchouli base बना लीजिए इस फॉर्मुलेशन से, और डीपी से डाइल्यूट करके आप अगरबत्ती बनाइए। तो बहुत ही बेहतरीन ये फॉर्मुलेशन है, आप लोग नोट कर लीजिए और इसको इसी तरह से फॉर्मुलेशन से बनाइए। थोड़ा बहुत कम अगर होगा, कोई मात्रा में अगर कम ज़्यादा होगा उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। थोड़ा बहुत ज़्यादा मेजर अगर कम ज़्यादा हो गया, जैसे कि काफ़ी ज़्यादा माने इसका जो रेशियो है कम ज़्यादा होगा, तब इसका कंपाउंड चेंज हो सकता है। नहीं तो बेसिकली अगर इसी तरीके से आप बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा एक रिजल्ट आएगा, बहुत ही अच्छा आप ये कंपाउंड मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं, मेकिंग कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आने वाले टाइम में और भी इसी तरह का अच्छा अच्छा बेस का फॉर्मुलेशन देंगे और अगरबत्ती माने जैसे कि कंपाउंड फ्रेगनेंस का फॉर्मुलेशन हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो इस चैनल को देखते रहिए। नमस्ते।